जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय कार्तिक मास महत्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कार्तिक मास के केवल कुछ दिन शेष रह गए हैं और आज हम आपको कार्तिक मास महात्म्य के अध्याय 35 की कथा सुनाने जा रहे हैं। कार्तिक मास महात्म्य में कुल 35 ही अध्याय हैं और कार्तिक मास महात्म्य की कथाएं हम आपको श्री स्कंद पुराण और श्री पद्म पुराण में से सुना रहे हैं। तो अब कार्तिक मास महात्म्य में अध्याय 35 की परम सुंदर कथा जो कि इस प्रकार है। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल कार्तिक मास महात्म्य की जय। आज शौनक आदि सब ऋषि श्री सूत जी महाराज जी से कहने लगे हैं कि हे महाराज, हे प्रभु, आपने बड़ी कृपा की है जो कार्तिक मास महात्म्य की कथाओं को सुनाया है। हम सबको इन कथाओं को सुनकर अति प्रसन्नता हुई है। और हे महाराज, आने वाले कलयुग में कार्तिक मास महात्म्य की यही कथाएं मनुष्य मात्र का उद्धार करने वाली होंगी। आपने जो कार्तिक मास की कथा को सुनाया है, हमें प्रसन्नता हुई है, हमें आपकी कृपा का अनुभव हुआ है। लेकिन अब आप थोड़ी सी कृपा और कीजिए। हमें ये आप बताइए कि आने वाले कलयुग में जो मनुष्य कार्तिक मास में पूरी तरह से सब नियमों का पालन नहीं कर सकते, उनके लिए कोई आप संक्षेप में कुछ ऐसा धर्म कर्म बताइए कि जिससे वो भवसागर से आसानी से पार हो सके। आने वाले कलयुग में जो मनुष्य कार्तिक मास में भगवान की भक्ति करते हों वो तो भवसागर से पार हो जाएंगे, लेकिन जो मनुष्य भगवान के चरणों की भक्ति भली प्रकार से ना कर सके उनका उद्धार कैसे हो सकेगा? कृपया ये बताने की कृपा कीजिए। आज शौनक आदि सब ऋषियों के इन वचनों को सुनकर श्री सूत जी महाराज कहने लगे हैं कि हे ऋषिवर, आप पर भगवान की अनंत कृपा हुई है कि आपने कार्तिक मास महात्म्य की सभी कथाओं को सुना है, आपको आनंद मिला है और आप सबको साधुवाद देता हूँ कि आपके मन में आने वाले कलयुग वासियों के प्रति इतना प्रेम है कि आप उनके उद्धार का उपाय हमसे पूछ रहे हैं। तो हे ऋषियों, आने वाले कलयुग में जब मनुष्य की आयु कम रह जाएगी, मनुष्य का मन संसार में फंसा होगा, धर्म कर्म में मनुष्य की रुचि नहीं होगी, परिवार में भोग विलास में अधिकतर मनुष्य सदा लगे रहेंगे। ऐसे समय में भगवान की भक्ति में मन लगना अति कठिन हो जाएगा। तो हे ऋषियों, ऐसे मनुष्यों के उद्धार के लिए ही भगवान ने कार्तिक मास बनाया है। आने वाले कलयुग में जो मनुष्य पूरी श्रद्धा भावना से संपूर्ण कार्तिक मास में भगवान की भक्ति करेंगे, सब नियमों का भगवान की आज्ञा के अनुसार पालन करेंगे, उन पर प्रभु की अनंत कृपा हो जाएगी। लेकिन आने वाले कली काल में जो मनुष्य भगवान की भक्ति इस कार्तिक मास में ना भी कर पाए, अगर ऐसे मनुष्य भी कार्तिक मास के केवल कुछ दिनों में ही पूरी श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति कर लें तो भी उनका उद्धार हो सकता है। भगवान ने मनुष्य का जीवन दिया है तो मनुष्य जीवन को कैसे सफल बनाना है, मनुष्य जीवन में अपना उद्धार कैसे करना है, इसका उपाय भी भगवान सबको बताते हैं। हे ऋषियों, जब घोर कलयुग आएगा उस समय मनुष्यों का मन भगवान की भक्ति में नहीं लगेगा, लेकिन अगर उनको कार्तिक मास का शुभ समय प्राप्त होता है तो ऐसे समय में उनको यही चाहिए कि जितना भी हो सके भगवान की भक्ति करें। कार्तिक मास में जो मनुष्य सुबह सूर्य निकलने से पहले अगर कुछ दिन भी स्नान कर ले तो भी वो भगवान की कृपा का अधिकारी हो जाता है। ठीक ऐसे ही भगवान की भक्ति करते हुए श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी का पूजन करना, श्री राधा कृष्ण भगवान जी का पूजन करना, तुलसी माता का पूजन करना, आंवले के वृक्ष का पूजन करना, पीपल की पूजा करना, प्रतिदिन भगवान की प्रसन्नता के लिए दीपक जलाना, आकाश दीप दान करना, इस तरह से कार्तिक मास में मनुष्य अगर पूरी श्रद्धा भावना से कुछ दिन भी ये सब नियमों का पालन कर लेता है तो मनुष्य का उद्धार भगवान की कृपा से हो जाता है। इसलिए कार्तिक मास में जितना भी हो सके भगवान के चरणों में मन लगा लेना चाहिए। जिसने कार्तिक मास में एक दिन भी भगवान की पूरी श्रद्धा भावना से भक्ति कर ली, उस मनुष्य का उद्धार प्रभु अपने आप कर ही देते हैं। संपूर्ण कार्तिक मास में अगर कोई भगवान की भक्ति ना भी कर पाए तो कार्तिक मास में केवल एक दिन ही अगर उसने श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति कर ली, भगवान की आराधना कर ली, तो भी भगवान उसको भवसागर से पार कर ही देते हैं। क्योंकि भगवान के हाथ में सब कुछ है। प्रभु चाहें तो एक क्षण में त्रिलोकी का उद्धार कर सकते हैं, लेकिन प्रभु उन्हीं का उद्धार करते हैं जो अपने मन को भगवान के चरणों में लगा देते हैं। हे ऋषियों, निष्कर्ष यही है कि संपूर्ण कार्तिक मास की जो कथा आपको सुनाई गई है, सब नियमों के बारे में आपको पहले बताया गया है, वो सभी नियम पूरे मास में होने चाहिए। पूरे कार्तिक मास में सब नियमों का पालन करना चाहिए। लेकिन पूरे कार्तिक मास में अगर कोई संपूर्ण नियमों का पालन नहीं भी कर सके तो कार्तिक मास के एक दिन ही अगर कोई संपूर्ण नियमों का पालन कर लेता है तो भी भगवान उसका उद्धार कर ही देते हैं।
आज सूत जी महाराज जी के श्रीमुख से इन वचनों को सुनकर शौनक आदि सब ऋषियों को अति प्रसन्नता हुई है। वे बारंबार श्री सूत जी महाराज जी को दंडवत प्रणाम करने लगे हैं। आज सब ऋषियों को अति प्रसन्नता इसलिए भी हुई है कि श्री सूत जी महाराज जी ने आने वाले कलयुग वासियों के लिए, अर्थात हम सब कलयुग वासियों के लिए एक ऐसा आसान उपाय बता दिया है कि जिसके करने मात्र से हम सब का उद्धार हो सकता है। कार्तिक मास में अगर कोई पूरा महीना भगवान की भक्ति ना भी कर पाए तो कार्तिक मास के एक दिन ही अगर कोई संपूर्ण नियमों का पालन कर लेता है तो भी भगवान उसका उद्धार कर ही देते हैं। ये बात आज स्पष्ट श्री सूत जी महाराज जी ने कह दी है। तो यहाँ पर हम आपको और स्पष्ट कर दें कि मान लीजिए एक मनुष्य ने संपूर्ण कार्तिक मास में भगवान की भक्ति की है, कथा सुनी है, प्रातः स्नान के नियम का पालन किया है, भगवान की भक्ति की है, सब नियमों का पालन किया है, उस पर तो भगवान की कृपा अपने आप हो ही जाएगी। और दूसरी ओर एक मनुष्य ने संपूर्ण कार्तिक मास में भगवान की भक्ति नहीं की, उसने कार्तिक मास के केवल एक दिन ही संपूर्ण नियमों का पालन करते हुए भगवान की भक्ति की है, तो उसका उद्धार भी भगवान कर देंगे। लेकिन दोनों में अंतर ये रहेगा कि जिस मनुष्य ने पूरे कार्तिक मास में भगवान की कथा सुनी है, उसको जो आनंद मिला है, उसके ऊपर भगवान की जो कृपा हुई है, वैसी कृपा तो दूसरे मनुष्य पर नहीं हो सकती। हाँ, इतना अवश्य है कि जिसने एक दिन भक्ति की है उसका उद्धार तो भगवान कर देंगे, उसको भवसागर से पार भगवान कर देंगे। लेकिन तीस दिन की कथा सुनने से जो आनंद आता है, तीस दिन कथा सुनने से और भगवान की भक्ति करने से जो भगवान के चरणों में मन लगता है, वैसा एक दिन से भगवान के चरणों में मन लग ही नहीं सकता। लेकिन ये भी प्रभु की अनंत कृपा है कि जिसने एक दिन भी पूरी श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति कर ली, उसको भी भगवान मोक्ष दे देते हैं। यही तो भगवान की कृपा है कि भगवान जो कुछ चाहें सो कर सकते हैं। तो हम सबका परम कर्तव्य यही है कि अपने इस मनुष्य जीवन में कार्तिक मास जब भी हमें प्राप्त हो तो पूरी अपनी श्रद्धा भक्ति के अनुसार, पूरी श्रद्धा भावना के अनुसार प्रतिदिन भगवान की भक्ति करें। लेकिन अगर संपूर्ण कार्तिक मास में भगवान की भक्ति ना भी कर सकें तो जितना हो सके उतना तो भगवान की भक्ति करनी ही चाहिए। इतना आप हमेशा याद रखें। जैसा कि कहा जाता है, आए हैं सो जाएंगे राजा रंक फकीर, एक सिंहासन चढ़ चले एक बंधे जंजीर।
जो आया है सो जाएगा। हम भी आए हैं, हमने भी जाना है। जो भी आया है उसको एक ना एक दिन इस संसार से जाना ही पड़ेगा। हमेशा के लिए कोई नहीं आता। तो आ तो चुके हैं हम, लेकिन हमारा जाना इस तरह हो कि दोबारा हमें इस भवसागर में ना आना पड़े। चौरासी लाख योनियों में हमें दोबारा वापस ना आना पड़े। मनुष्य जीवन की सफलता इसी में है कि इसी जन्म में प्रभु को प्राप्त कर लिया जाए। मनुष्य जीवन प्राप्त करके जिसने पूरी श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति कर ली, उसका इसी जीवन में उद्धार भगवान कर देते हैं। श्री राधा रानी सरकार पर पूरा विश्वास करके भगवान की भक्ति हम सबको करनी चाहिए। भगवान की भक्ति में हमारा मन लगेगा तो प्रभु अपने आप हमारा उद्धार कर ही देंगे। लेकिन इतनी बात आप हमेशा याद रखें, अगर हम प्रयास करेंगे तभी भगवान की पूरी कृपा होती है। हम कुछ ना करें और भगवान सब कुछ कर दें, ऐसा आज तक ना हुआ है, ना हो सकता है। हम प्रयास करेंगे तभी भगवान की कृपा प्रकट होती है। कोई जितना भगवान के चरणों में अपने मन को लगाता है, उतना ही भगवान से उसका संबंध मजबूत होता जाता है। जैसे जैसे भगवान से संबंध मजबूत होता जाता है, ठीक वैसे वैसे भगवान से प्यार होता जाता है। एक समय ऐसा आ जाता है कि भगवान के प्यार में मनुष्य संसार को भूल जाता है, संसार की वासनाएं मनुष्य के मन से निकल जाती हैं। यही वो समय होता है कि जब भगवान के चरणों में मन ऐसा लगता है कि उसके बाद मनुष्य को किसी चीज की चिंता नहीं रहती है। आज हमारे जीवन में अनंत चिंताएं हैं, अनेकों दुख हमारे जीवन में हमारे पीछे लगे हुए हैं। हमें ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, धन संपत्ति भी हमें चाहिए, हमें अपने दुख दूर भी करवाने हैं, हमें अपनी मनोकामनाएं पूरी भी करवानी है। ये सब कुछ आज हमारे मन में है, लेकिन जैसे ही कोई श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति करना शुरू कर देता है, ठीक वैसे ही भगवान की कृपा प्रकट होने लगती है। तो इस बात को आप अवश्य याद रखें कि हमारे मन में कोई भी मनोकामना हो, हमारे जीवन में कोई भी दुख हो, अगर हम भगवान की पूरी श्रद्धा भावना से भक्ति करते हैं, श्री राधा कृष्ण भगवान जी की भक्ति करते हैं, अपने इष्ट देव की भक्ति करते हैं, तो हमें अपने दुखों को दूर करने के लिए, अपनी मनोकामनाओं को पूरा करने के लिए अलग से कुछ उपाय करने की आवश्यकता नहीं होती है। प्रतिदिन की भक्ति में ये आप हमेशा याद रखें कि आपने भगवान की कोई ना कोई कथा अवश्य पढ़नी है। किसी भी पुराण की कथा आप पढ़ सकते हैं। कोशिश यही करें कि श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा को आप प्रतिदिन पढ़ें या सुनें। कोई भी कथा प्रतिदिन पढ़नी चाहिए। बिना कथा पढ़े या सुने कभी भी भगवान से प्रेम नहीं हो सकता। आप किसी भी तरह से भगवान की भक्ति करते हैं, अच्छी बात है। आप सुबह शाम भगवान की भक्ति करते हैं, पूजा आराधना करते हैं, अच्छी बात है। लेकिन इतना आप अवश्य याद रखें कि भगवान की कथा को सुने बिना कभी भी भगवान की भक्ति प्राप्त नहीं हो सकती, कभी भी भगवान का प्रेम प्राप्त नहीं हो सकता। और जब तक भगवान की भक्ति प्राप्त नहीं होगी, जब तक भगवान का प्रेम प्राप्त नहीं होगा, तब तक इस भव सागर से हमारा बेड़ा पार भगवान नहीं करेंगे। इसलिए बारंबार कहा जाता है कि भगवान की कथा सुनिए, मन नहीं लगता तो भी आप सुनते रहिए। एक दिन ऐसा आएगा कि आपका मन भी लगने लग जाएगा, फिर आपका मन अपने आप करेगा कि भगवान की और कथाएं हम सुनते रहें। तो कार्तिक मास महात्म्य की सभी कथाओं को आपने सुना है। आज की इस वीडियो में हमने आपको कुछ और बातें बीच में बता दी हैं। तो आप सबसे निवेदन है कि एक और कार्तिक मास से संबंधित कथा हमारे चैनल पर आने वाली है, उसमें हम आपको बताएंगे कि कार्तिक मास के बाद हम क्या करें। कार्तिक मास में तो हमने भगवान की भक्ति कर ली, लेकिन कार्तिक मास के बाद हम भगवान की भक्ति कैसे करें कि जिससे भगवान को प्रसन्न किया जा सकता हो, जिससे भगवान की कृपा को प्राप्त किया जा सकता हो। तो उस वीडियो को भी कृपया आप हमारे चैनल पर अवश्य देखें। एक एक बात को आप सुनेंगे तो आप पर भगवान की पूरी कृपा हो जाएगी। जैसा उस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर उसके अनुसार आप अपने जीवन में भगवान की भक्ति करेंगे तो भगवान आप पर इतनी कृपा करेंगे कि आप उसका अनुभव तो कर पाएंगे, लेकिन आप उसको किसी और को बता नहीं पाएंगे। क्योंकि जब अपने प्यारे भक्तों पर भगवान कृपा करते हैं तो मनुष्य इतने आनंद में भर जाता है कि उसके मुंह से कुछ शब्द नहीं निकल पाते। भगवान की कृपा ही ऐसी होती है कि मनुष्य उसका किसी और के सामने पूरा वर्णन कर ही नहीं सकता। भगवान की कृपा का पूरा वर्णन तो शेष महेश और गणेश भी आज तक नहीं कर पाए। तो उस कथा को भी कृपया आप हमारे चैनल पर अवश्य सुन लेना। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से कार्तिक मास की सभी कथाओं को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। कभी भी आपके मन में कोई प्रश्न हो तो आप प्रश्न हमें फोन करके पूछ सकते हैं, आपके प्रश्न का उत्तर आपको अवश्य दिया जाएगा। तो आप सबका फिर से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की, तुलसी माता की, कार्तिक मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय तुलसी माता की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।